सब्सक्राइब करें सिटी न्यूज पलामू व बेल आइकॉन दबाकर पाएं परमंडल की ताजा खबरें सबसे पहले सबसे आगे। गढ़वा थाना क्षेत्र के डरमी पंचायत के मुखिया व प्रतापपुर के ग्रामीणों के बीच आपसी विवाद को लेकर हुई मारपीट की घटना में दोनों पक्षों के कुल 10 लोग घायल हो गए। घटना में घायल एक पक्ष के मोहम्मद बरकत खान, इब्ने कासिम खान, सैफ खान, कैफ खान, सलमा खातून, शफीक खान, वहीं दूसरे पक्ष के मुखिया पति निसार शहीद खान, महमूद खान, मुश्ताक खान का नाम शामिल है। घटना के संबंध में प्रथम पक्ष के बरकत खान ने बतलाया कि कुछ दिन पूर्व मुखिया पति निसार का ट्रैक्टर अवैध रूप से बालू लोड किए जाने के बाद पुलिस के द्वारा पकड़ी गई थी, जबकि मुखिया पति का आरोप था कि उन्हीं के द्वारा उनकी गाड़ी को पकड़वाया गया था। उसी बात को लेकर रविवार को पास्ता मोड़ के पास एक पंचायत भी बुलाई गई थी। पंचायती के बाद आज सोमवार की शाम दोनों पक्षों के बीच कुछ बात को लेकर फिर से तुतुमय शुरू होते होते मारपीट में तब्दील हो गई, जिससे ये घटना इतनी तूल पकड़ ली कि गोली भी चली, जिसमें प्रथम पक्ष के चार लोग मोहम्मद बरकत खान, इब्ने कासिम सैफ खान, मोहम्मद बरकत, इब्ने कासिम सैफ खान, कैफ खान को गोली लगी है, जिससे कैफ खान की गंभीर स्थिति को देखते हुए चिकित्सकों के द्वारा प्राथमिक उपचार के बाद बेहतर इलाज के लिए रिम्स रेफर कर दिया गया है। घटना की सूचना मिलते ही सदर थाना के इंस्पेक्टर प्रमोद कुमार सिंह दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की छानबीन कर रहे हैं। वहीं सभी घायलों का इलाज सदर अस्पताल गढ़वा में चल रहा है। अभी तक किसी भी पक्ष से थाने में किसी प्रकार की लिखित आवेदन नहीं दिया गया है।